हाय फ्रेंड्स, मैं आरती अपने यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए एक sweater design का वीडियो लाई हूँ। तो उससे पहले फ्रेंड्स, मेरे वीडियो को आप लोग लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को subscribe ज़रूर कर लीजिएगा और एक दूसरे के साथ share ज़रूर कीजिएगा, comment ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए, मैं थोड़ा सा बॉर्डर इस पर बनाकर छः लाइन, छः सिलाई सीधा और उल्टा बनाकर इसमें आपको फोर प्लाई ऊन ली हूँ sweater बुनने वाला और नौ नंबर की सिलाई पर आपको डिज़ाइन बता रही हूँ। तो आप लोग अपने मनपसंद कलर और जो भी sweater बनाइएगा, बेबी sweater, cardigan, बेबी का cardigan हो या लेडीज़ cardigan हो, किसी के लिए भी आप लोग बनाइएगा तो उसमें आप इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आप साइड में चार फंदे को सीधा बुन लीजिएगा। उसके बाद आप चार फंदे में देखिए डिज़ाइन बनाइएगा। तो ये बहुत ही इजी डिज़ाइन है, लेकिन अगर पूरा sweater में आप लोग बनाइएगा तो थोड़ा सा आपको मुश्किल लगेगा ये डिज़ाइन बनाने में, लेकिन ये बनने के बाद बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। तो देखिए इस तरह से आप दो फंदे उतारिएगा और पहले फंदे को आप इस तरह से इस सिलाई पर रखिएगा और दूसरे फंदे को आप इस तरह से आगे कर लीजिएगा और फिर इसको दोनों फंदों को आप सीधा बुन लीजिएगा। फिर ये दो फंदा जो है फिर इसको आप उतारिएगा। तो पहले ये बीच वाले फंदे को आप इस सिलाई पर रखिएगा और इसको आप पीछे से इस तरह से आगे रखिएगा और इस दोनों फंदों को आप सीधा बुन लीजिएगा और फिर आगे फंदा कीजिए, आगे उल ले आइएगा और इस तरह से दो फंदा को आप उल्टा बुन लीजिएगा और फिर उल को पीछे ले जाइएगा। बीच में छः फंदे को आप सीधा बुन लीजिएगा। तो ये मैं डिज़ाइन आपको स्टार्ट करना बता रही हूँ, जो आप लोग डिज़ाइन कैसे स्टार्ट कीजिएगा अपने sweater में। तो छः छः, फिर आप देखिए छः फंदे सीधा बुनने के बाद ऊल को आगे लाइएगा और दो फंदा को उल्टा बुन लीजिएगा। फिर ऊल पीछे ले जाइएगा। फिर यहाँ पर जो चार फंदा मैं आपको बताई हूँ डिज़ाइन बनाने के लिए, तो चार फंदे का यहाँ पर डिज़ाइन बनाइएगा। तो दो फंदा उतार के पहला फंदा इधर, दूसरा फंदा इस तरह से आगे रखना है और इस दो फंदे को आप सीधा बुनिएगा और फिर ये दो फंदा को आप इस तरह से उतारिएगा और पहले बीच वाले फंदे को रखिएगा सिलाई पर। फिर ये पीछे वाले फंदा को आप इस तरह से आगे कर लीजिएगा और फिर इस दोनों फंदों को आप इस तरह से सीधा बुन लीजिएगा।
और ये जो बाकी चार फंदे हैं, इसको भी आप लोग सीधा बुन लीजिएगा और उल्टी सिलाई पूरी आप लोग उल्टी बुन लीजिएगा। देखिए आप लोग तीसरी सिलाई में सीधा जो ये चार फंदा इधर में बताई थी उसको आप लोग सीधा बुन लीजिएगा। और ये बीच में जो चार फंदे हैं इसको भी आप लोग सीधा बुन लीजिएगा। फिर साइड में जो दो फंदा बीच में उल्टा बुना हुआ है इसको भी आप लोग उल्टा बुन लीजिएगा। और ये बीच में छः फंदे सीधा है, उसको भी आप लोग छः फंदे को सीधा बुन लीजिएगा। और फिर इधर दो फंदे उल्टा है, उसको उल्टा बुन लीजिएगा। फिर चार फंदे जो यहाँ पर डिजाइन वाला है उसको भी आप लोग सीधा और ये चार फंदे साइड में इसको भी सीधा बुन लीजिएगा और उल्टी तरफ़ सारे फंदे को आप लोग उल्टी बुन लीजिएगा। पांचवी सिलाई में फ्रेंड्स देखिए ये चार फंदे जो साइड में उसको सीधा बुन लीजिएगा और बीच में ये यहाँ जो मैं चार फंदे का डिजाइन बताई हूँ, फिर दो फंदे को आपको उतारना है, पहले को सिलाई पर चढ़ाना है, दूसरे को आगे रखना है और इस दोनों फंदों को आप सीधा बुन लीजिएगा। इस तरह से उतारिएगा और बीच वाले फंदे को पहले सिलाई पर रखना है और इधर पीछे वाले फंदे को आप लोग आगे रखिएगा और इस दोनों फंदों को आप लोग सीधा बुन लीजिएगा। और ये दो फंदे जो उल्टा है उसको आप लोग उल्टा बुन लीजिएगा और फिर ऊल को पीछे ले जाइएगा। और ये छः फंदे का मैं बीच में केबल बना रही हूँ, तो इस तरह से आप लोग छः फंदे को उतारिएगा और आगे जो तीन फंदा है उसको पीछे ले जाइएगा और ये पीछे वाले फंदे को आपको इस तरह से आगे रखना है और ये छः फंदे को आप लोग फिर इसको सीधा बुन लीजिएगा, जो ये आपका केबल बनकर तैयार हो जाएगा। और फिर जो ये दो फंदे उल्टा हैं उसको आप लोग ऊल को आगे लाइएगा और उल्टा इसको बुन लीजिएगा और फिर ऊल पीछे ले जाइएगा और ये दो फंदा को उतारिएगा, आगे वाले को पीछे और पीछे वाले को आगे रखना है, फंदे को सीधा रख करके और इस दो फंदे को आप लोग सीधा बुन लीजिएगा। और फिर दो फंदे को उतारना है और बीच वाले फंदे को पीछे और पीछे वाले को आगे करना है और इस सारे फंदे को आप लोग सीधा बुन लीजिएगा और उल्टी सिलाई पूरी आप लोग उल्टी बुन लीजिएगा।
फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन बनके तैयार हो गया है तो मैं फिर से आप लोगों को स्टार्ट करना बता रही हूँ। आप लोग ये बीच में दो सिलाई सीधी तरफ़ से सीधी और उल्टी तरफ़ से उल्टी, दो सिलाई बुनने के बाद आप फिर इस डिज़ाइन को दोहराइएगा, तब अच्छा लगेगा। अगर आप हर सिलाई में बनाना चाहते हैं तो हर सिलाई में भी बना सकते हैं इस डिज़ाइन को, उसमें ये ब्यूटीफुल लगता है। तो देखिए आप लोग चार फंदे को सीधा और इस डिज़ाइन जहाँ बनाए हुए हैं उसको भी आप लोग सीधा बुन लीजिएगा। और ये जो केबल वाला डिज़ाइन है उसको आप लोग ये बीच में जो उल्टा है इसको आप लोग तीन उल्टा जब बन के तैयार हो जाए आपका, तब जाकर आप लोग इस केबल को पलटिएगा। तो इस डिज़ाइन को आप लोग जेंट्स sweater में तीन डिज़ाइन तीन लाइन में या पूरा sweater में बैठा सकते हैं, कार्डिगन में पूरा sweater आगे पीछे बाजू में बैठा सकते हैं और बेबी कार्डिगन में, बेबी sweater में। तो इसी तरह से फिर डिज़ाइन को आपको शुरू करना है। जो जहाँ पर उल्टा है उल्टा और साइड वाले फंदे को सीधा और बीच में जो केबल बना हुआ है उसको भी आप लोग सीधा बुन लीजिएगा। और उल्टी सिलाई में हर बार आपको उल्टी बुनना है। तो फिर मैं आगे आपको एक बार और डिज़ाइन बता रही हूँ जो आप लोग कैसे बनाइएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये आप चार फंदे को सीधा बुनिएगा और फिर यहाँ पर इस डिज़ाइन को आपको बनाना है। तो दो फंदे को उतारना है, पहले वाले को पीछे और पीछे वाले को इस तरह से फंदे को सीधा करके तब चढ़ाना है सिलाई पर। और उसके बाद इस दोनों फंदों को आप सीधा बुन लीजिएगा। फिर दो फंदा को उतारिएगा और बीच वाले फंदे को पीछे और पीछे वाले फंदे को इस तरह से आगे रखना है और दोनों फंदों को आप सीधा बुन लीजिएगा। और फिर ऊल को आगे लाइएगा और जहाँ पर ये दो फंदे उल्टा है उसको उल्टा बुन लीजिएगा। और बीच में ये केबल वाला डिज़ाइन का जो छः फंदा है उसको आप लोग सीधा बुन लीजिएगा। और अब अगली सिलाई में इस केबल को आप लोग पलटिएगा और फिर ऊल को आगे लाइएगा और ये दो फंदे को आप लोग उल्टा बुनिएगा। और फिर यहाँ पर देखिए दो फंदे को उतारना है, आगे वाले को पीछे और पीछे वाले को इस तरह से आपको सीधा करके सिलाई पर चढ़ाकर फिर इस दोनों फंदों को आप सीधा बुन लीजिएगा। फिर ये दो फंदे को उतारना है और बीच वाले फंदे को पीछे और पीछे वाले को इस तरह से आगे रखना है। और ये चार फंदे साइड वाले और ये दो इस छः फंदे को आप लोग सीधा बुन लीजिएगा और उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बुन लीजिएगा।
फ्रेंड्स, ये साइड के फंदे आप लोग सीधा बुन लीजिएगा। ये डिज़ाइन जो बनाई थी उसको भी आप लोग सीधा बुनने के बाद उनको आगे लाइएगा और इस तरह से दो फंदे को आप लोग उल्टा फिर पीछे उल ले जाइएगा और यहाँ पर छः फंदे का फिर केवल देखिए आप लोग कैसे बनाइएगा। तो ये आगे जो फंदे हैं, तीन फंदे उसको आप लोग पीछे ले जाइएगा और बीच वाले जो तीन फंदे हैं उसको इस तरह से आगे रखिएगा और इसको आप लोग सीधा बुन लीजिएगा। तो ये आपका केबल बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप लोग चाहे अगर दूर दूर पर बनाना चाहें तो तीन उल्टा जब बन जाए तब चौथी सिलाई में आप लोग चौथी उल्टा में इस केबल को पलटिएगा। अगर नज़दीक में बनाना चाहते हैं तो दो उल्टा के बाद तीसरी उल्टा जब बनाइएगा तो उसमें आप लोग केबल को पलटिएगा। और ये साइड वाले फंदे को आपको एक बार डिज़ाइन बनाना है और एक बार ऐसे ही सीधा बुनना है और उल्टी तरफ़ में हर बार आपको उल्टी बुनना है। तो अब ये डिज़ाइन बन के कंप्लीट है। आप लोग अपने मनपसंद sweater में और मनपसंद कलर में आगे बनाइएगा। तो मैं video को यहीं समाप्त करती हूँ। अगर कुछ पूछना हो तो आप हमें comment ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching my video.